भेंस करिदने के बाद पशुपालको को आठ हजार रुपई नकली नोड देने के आरूपी को पुलिस ने काबो कर लिया है और पुलिस ने आरूपी से पांसो पांसो रुपई के सोला नकली नोड बरामत किये है पुलिस ने आरोपी को कोट में पेश कर रिमान पर ले लिया है बता दें कि यूपे के मेरत निवासी फिरूज खान जिला के गाओं हदोडी में पशुपालक से एक भैस खरीदी गई थी और भैस करीदे के बाद पशुपालक को कीमत देते हुए 8000 रुपई के नकली नोट थ आरोपी फिरूज खान को 8000 रुपई के नकली नोट के साथ काबू किया और पुलिस जाँच अधिकारी विर सिंग ने बताए कि आरोपी से 5500 रुपई के 16 नकदी नोट बरामत किये गई हैं फिलहाल आरोपी को कोट में पेश कर रिबान पर लिया गया है यह काटेड़े लेते हैं काटेड़े बेंस और अब दी गाम से साथे सताई जार रुपई की बेंस ले थी उसमें 16 नोट पंसे पंसे की 8000 रुपई निकली दे दिया उसको पता चल गया उसको हमारे को फॉन कर दे हम से ले लिए मोक्य वाइश को पैसे भी नोट भी गिरता किस तरह क्या है फिरोद खान ताहते रहने वाले है यह युपई का मेर्ट का इसने बता कि हम दिल्ली उसमें ले जया है मेले में कोट में पेस करें तीन दिन के रिवांट बलिया एक ही नंबर के नोट से जादत